Hi guys, welcome again आपके अपने YouTube channel Ask Your Gynaecologist में मैं DR SONAL PARIHAR हर बार की तरह नया वीडियो आपके लिए लेकर उपस्थित हुई हूँ। आप ही का रिक्वेस्टेड वीडियो है APLA यानी कि anti phospholipid syndrome, anti phospholipid antibodies. APLA का टेस्ट क्या होता है, लैब टेस्ट क्यों करते हैं, APLA सिंड्रोम क्या होता है, बहुत से लोग पूछ रहे हैं, बहुत से लोग नहीं जानते होंगे क्या है, तो आज आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा। इससे पहले कि मैं शुरू करूं, मैं आपको पहली बात तो थैंक यू बोल दूं, आप लोग ने चैनल को बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है। डेढ़ साल के अंदर हम ऑलमोस्ट 10 लाख होने वाले हैं। That is a very good growth, thank you very much. और, uh, लास्ट टाइम जो मैंने वीडियो पोस्ट किया था सिजेरियन पे, वो काफ़ी लोगों ने लाइक किया है, थैंक यू वेरी मच। इसी तरह से मुझे फीडबैक्स देते रहिए और, uh, मैं भी जो मुझे लगेगा जो आपके लिए वीडियो अच्छा है उस तरह के फीडबैक्स लेके आपके लिए वीडियोज़ बनाते रहूँगी। मेरे से कांटेक्ट करने के तीन तरीके। पहला DOCWISE app, मोबाइल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए। सॉरी बोलना चाहूँगी, क्षमा मांगना चाहूँगी, DOCWISE बहुत बढ़िया नहीं चल रहा है आजकल, मुझे लगता है बहुत जल्दी बंद होने वाला है, टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ रही हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन जब तक चल रहा है तब तक इसको यूज़ करिए। अभी फ़ोन कॉल फैसिलिटी इसमें नहीं है, क्यों नहीं है पता नहीं, वहाँ से जवाब आता है कि है आप करिए, लेकिन हो नहीं रहा है, कॉल्स लग नहीं रही हैं, रिपोर्ट्स भी नहीं आ पा रही हैं, तो प्रॉब्लम ये होती है कि पेशेंट रिपोर्ट्स नहीं भेज पाते, बट उसका मैंने तोड़ निकाल लिया है। अगर आप DOCWISE पे पेमेंट करके आएंगे तो मैं आपको अपनी सेक्रेटरी का व्हाट्सएप नंबर दूंगी, उस पर आप अपनी रिपोर्ट्स भेज सकते हैं। कुछ दिनों के लिए प्रॉब्लम है, एक बार ये बंद हो जाएगा, या तो ये बंद हो जाएगा तो अपन दूसरा तरीका निकालेंगे, और या फिर ये वापस से ठीक हो जाएगा, ठीक है। दूसरा तरीका है, जब मैं लाइव जाती हूँ इस चैनल पे और डॉक्टर सोनल्स आंसर्स पे, तो आप अपना कार्ड, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड यूज़ करके कुछ मिनिमम पेमेंट करके अपने क्वेश्चन का आंसर उसी समय ले सकते हैं। तीसरा तरीका जो कि बेस्ट है, हॉस्पिटल आइए, मेरा एड्रेस है, अपॉइंटमेंट ले लीजिए सेक्रेटरी से, जस्ट मेक श्योर कि मैं जग, मतलब Jodhpur में ही हूँ, आप आए हो, मैं कहीं और ना हूँ, आउट ऑफ स्टेशन ना हूँ, तो बस this is the best way to consult a doctor, this is the best way, ठीक है। आ, अब आते हैं आज के टॉपिक यानी कि APLA। एंटी फॉस्फोलिपिड क्या है? जैसे कि नाम बताता है एंटी फॉस्फोलिपिड, फॉस्फोलिपिड यानी कि आपकी बॉडी के अंदर कुछ ऐसे प्रोटीन्स जिसको क्या, या फिर कुछ ऐसे लिपिड्स जिसके अगेंस्ट बॉडी एंटीबॉडीज बनाती है। अब जैसे कार्डियोलिपिन, कार्डियोलिपिन बड़ा कॉमन है, आपने सुना होगा anti cardiolipin test, A C A, anti cardiolipin antibody test. Cardiolipin पाया जाता है सेल मेम्ब्रेन्स में, यानी कि सेल के स्ट्रक्चर में। अब जो लोग बायोलॉजी थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं उनको पता होगा आपकी जो बॉडी है छोटी छोटी जो सबसे छोटा स्ट्रक्चर है वो है सेल, यानी कि कोशिका जिसको बोलते हैं। इन कोशिकाओं से मिलकर टिश्यूज बनते हैं, फिर वो एक एक ऑर्गन बनता है। बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है हमारी बॉडी का।
तो जो छोटी छोटी कोशिकाएं हैं, जो सेल्स हैं, उनके अगेंस्ट, उनके ऊपर जो कवरिंग होती है मेम्ब्रेन्स की, उनके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बॉडी बनाती है और ये इम्यून सिस्टम अपने आप ही गड़बड़ करता है। ये कोई ऐसी बीमारी नहीं कि किसी को छूने से लग जाएगी या फिर इन्फेक्शियस डिजीज़ है, ये आपकी बॉडी के अंदर ऑटो इम्यून एंटीबॉडीज़ बनती हैं। जैसे कि ऑटो इम्यून थायरॉइडिटिस होता है, जैसे गोइटर आपने सुना होगा, थायराइड के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बन जाती है। बहुत तरह तरह के ऑटो इम्यून सिस्टम में प्रॉब्लम्स होती है। तो ये भी एक तरह का ऑटो एंटीबॉडी है जो आपकी बॉडी आप ही के बॉडी के प्रोटीन्स के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनाती है। Anti nuclear antibody, anti cardiolipin antibody, lupus anticoagulant, ये दो तीन तरह की एंटीबॉडीज़ है जो आपने कॉमनली सुनी होंगी। अब ये एंटीबॉडीज़ क्या करती हैं, क्योंकि ये अटैक करेंगे आपके सेल्स को, आपके सेल्स को अटैक करेंगे, स्पेशली प्लेटलेट्स जो कि वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, जो कि क्लॉटिंग कराते हैं। तो ये प्लेटलेट्स कम होने लग जाते हैं बॉडी में, ब्लड के अंदर प्लेटलेट्स की मात्रा कम हो जाती है तो आपको ब्लीडिंग की टेंडेंसी बढ़ जाती है, आपकी क्लॉटिंग भी बढ़ जाती है। अब ऐसा क्यों होता है थ्योरी नहीं बता पाती, आ, बहुत ही कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस होते हैं। पहले तो ब्लीडिंग होती है, उसके बाद क्लॉटिंग शुरू हो जाती है। तो बेसिकली आपका जो पूरा इम्यून सिस्टम है, जो थ्रोम्बिन सिस्टम है, जो आपके ब्लड ब्लड को जहाँ बहना चाहिए वहाँ बहता है, जहाँ क्लॉट नहीं होना चाहिए वो क्लॉट नहीं होता है, और जहाँ क्लॉट होना चाहिए वहाँ होता है। ये एक बॉडी का एक सिस्टम होता है जो कि आपके, जो कि भगवान ने आपको पूरा इस तरह से नॉर्मल बनाया है। लेकिन जब ये सिंड्रोम आता है एंटीफॉस्फोलिपिड, तो ये कहीं ना कहीं क्लॉटिंग शुरू कर देता है। अब ये क्लॉट कहाँ जा सकता है, या तो ब्लड में बन सकता है, ब्लड का क्लॉट जो है वो या तो ब्रेन में जाएगा, तो ब्रेन में जाएगा तो आपको माइग्रेन होगा, हेडेक होगा, कभी-कभी स्ट्रोक यानी कि पैरालिसिस अटैक हो जाता है जब कोई पार्ट ऑफ द ब्रेन खराब हो जाता है क्लॉटिंग की वजह से, ब्लड सप्लाई नहीं आ पाती, सडन अटैक आता है पैरालिसिस का। उसके बाद आपकी स्किन में प्रॉब्लम्स आ सकती है, आपके जॉइंट्स में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो फिर आपको प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम्स आ सकती है। प्रेगनेंसी को पहली बात तो कंसीव करने में भी प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि ये आपकी जो एम्ब्रियो है, जो फर्टिलाइज्ड एग और स्पर्म का जो एम्ब्रियो ट्यूब से लेके यूट्रस में इम्प्लांटेशन के लिए आता है, ये उसको इम्प्लांटेशन भी नहीं करने देता है। ठीक है, कभी-कभी देखा गया कि इनफर्टिलिटी कॉज कर सकता है। अगर प्रेगनेंसी हो गई तो एक्लैम्जिया, प्री एक्लैम्जिया यानी कि हाई ब्लड प्रेशर कर सकता है। अगर आपने मेरा वीडियो देखा हो प्री एक्लैम्जिया वाला, उसमें मैंने क्लियरली बताया है कि जनरली जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनको यूट्रस के अंदर इस तरह से एम्बेड करना होता है, अपनी एक जाल बनाना होता है जिससे बच्चे को अच्छे से ब्लड सप्लाई मिले। तो जब ये जाल नहीं बन पाता है तो प्री एक्लैम्जिया और एक्लैम्जिया डेवलप होता है। तो एस एल ये एंटीफॉस्फोलिपिड सिंड्रोम में एक्लैम्जिया हो सकता है, प्री एक्लैम्जिया हो सकता है, हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है, बच्चे की ग्रोथ में प्रॉब्लम्स होती है, ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन हो सकता है, बच्चे की पेट में डेथ हो सकती है, मिसकैरेज हो सकता है, second trimester, first trimester, third trimester में प्री टर्म लेबर हो सकता है, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं। और रिकरेंट मिसकैरेज बड़ा ही कॉमन है। रिकरेंट मिसकैरेज यानी कि बार बार बच्चा खराब होना। अब जिन लोगों ने मेरा वीडियो देखा है why abortions occur again and again, यानी कि बार बार एबॉर्शन क्यों होते हैं, ये दो बार अपलोड हुआ है क्योंकि इसको बहुत लाइक किया गया था। तो इस वीडियो में मैंने सारी वो प्रॉब्लम्स बताई हैं जो कि हो सकती हैं, और किसी किसी केस में कोई प्रॉब्लम नहीं होती तो भी हम ट्रीटमेंट देते हैं ब्लड को पतला करने का। तो एंटी फॉस्फोलिपिड एंटीबॉडी सिंड्रोम अगर आपके अंदर पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि आपके ल्यूपस एंटीकोएगुलेंट, एंटीकार्डियोलिपिन और एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडीज अगर पॉजिटिव आ रही हैं, तो इसका मतलब आपके बॉडी में, आपके ब्लड में कोएगुलेट यानी कि थ्रोम्बस बनने के चांसेस ज़्यादा है, आपका ब्लड गाढ़ा हो गया है, उसको पतला करने के लिए हम लोग इंजेक्शंस देते हैं, जैसे कि मैंने हमेशा बताया इनॉक्सापैरिन इंजेक्शन, एस्पिरिन टैबलेट्स। अब ये उनको दी जाती है जिनके ब्लड में क्लॉटिंग की टेंडेंसी ज़्यादा है, जिनको डीवीटी हुआ है या कभी स्ट्रोक हुआ है, ब्लड में क्लॉट, ब्रेन में क्लॉट बन गया है, इस तरह के पेशेंट्स को ज़िंदगी भर ये दवाइयाँ चलती है। लेकिन अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको सिर्फ प्रेगनेंसी के समय दिया जाएगा, उसके बाद देने की ज़रूरत नहीं है, अनलेस कि आपको कोई और प्रॉब्लम हो जाए, जैसे कि पैरों में क्लॉटिंग हो जाए या फिर पल्मोनरी जो आपकी जो लंग्स की जो आर्टरीज है, पल्मोनरी आर्टरी में क्लॉट हो जाए या फिर ब्रेन में क्लॉट हो जाए। तो जब तक आपको कोई सिम्टम नहीं है, सिर्फ प्रेगनेंसी के दौरान आपको ट्रीटमेंट दिया जाएगा। तो वापस आते हैं APLA सिंड्रोम पे। APLA सिंड्रोम सिर्फ यही नहीं है कि आपके अंदर एंटीबॉडी बन रही है, क्लॉटिंग हो रही है। APLA कई तरीके से प्रेजेंट, प्रेजेंट करता है, जैसे एसएलई, सिस्टमिक लूपस एरिथेमेटोसस। अब ये जो है ये बेसिकली रूमेटॉइड जो डॉक्टर्स हैं, जो रूमेटोलॉजिस्ट हैं या फिर जो स्किन डॉक्टर्स हैं वो ट्रीट करते हैं, तो इसके हम डिटेल्स में नहीं जाएंगे। ये एसएलई रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम भी कराता है, यानी कि चेस्ट फिजिशियंस भी इसको देखते हैं। एक्सरे में पता चल जाता है कि पेशेंट के लंग्स में एसएलई है, कुछ ऐसे चेंजेस आते हैं। स्किन में यहाँ बटरफ्लाई टाइप अपीयरेंस शुरू हो जाता है, किसी को जॉइंट पेन शुरू हो जाते हैं, किसी को हेडेक शुरू हो जाता है। तो एसएलई एक ऐसी डिजीज़ है जो कि मेडिकल डिसऑर्डर है और जिसको कि कंटिन्यूस ट्रीटमेंट लेना पड़ता है, इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है। तो एंटीफॉस्फोलिपिड एंटीबॉडीज़ जो हैं ये सिर्फ उन्हीं को नहीं होती जो कि प्रेग्नेंट हैं, जिनको बार बार मिसकैरेज हो रहा है, उनके अंदर ये सिंड्रोम हो सकता है, एसएलई में हो सकता है। आईटीपी एक और बीमारी है, इम्यून थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा, आईटीपी यानी कि या फिर इडियोपैथिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा। इसमें क्या होता है कि प्लेटलेट्स जो होते हैं वो कम हो जाते हैं बॉडी के अंदर। आपको पता है प्लेटलेट्स कम से कम एक लाख से या डेढ़ लाख से ऊपर होने चाहिए। तो जब प्लेटलेट्स गिरना शुरू होते हैं, पचास हज़ार से कम हो जाते हैं, तो पेशेंट के अंदर ब्लीडिंग टेंडेंसी बढ़ जाती है और थोड़ा रिस्की हो जाता है, पेशेंट को एडमिट करके वाइट ब्लड सेल्स चढ़ाने पड़ती है, यानी कि प्लेटलेट्स का ट्रांसफ्यूजन देना पड़ता है। तो इस तरह के केसेस में भी एंटीफॉस्फोलिपिड जो एंटीबॉडीज़ हैं वो चेक करी जाती हैं। तो आप कंफ्यूज ना हो, हमारा चैनल टोटल गायनिक चैनल है, तो इसलिए हम लोग सिर्फ प्रेगनेंसी पे फोकस करेंगे, एसएलई के बारे में नहीं सोचेंगे, रूमेटॉइड आर्थराइटिस के बारे में नहीं बात करेंगे, हम लोग आईटीपी के बारे में बात नहीं करेंगे, ये हेमेटोलॉजी वाले देखेंगे। हमको अपनी गायनी और प्रेगनेंसी में देखना है, ऑब्स्टेट्रिक्स में, कि अगर ये सिंड्रोम है तो आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो मैंने बता दिया क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है। अब इसका ट्रीटमेंट, पहली बात तो इसके सिम्टम्स क्या है। सिम्टम्स कुछ नहीं है, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके अंदर ये प्रॉब्लम है। सिर्फ आप डॉक्टर के पास जब जाएंगे बार बार ये हिस्ट्री लेकर कि मुझे बार बार ये प्रॉब्लम हो रही है, बच्चा या तो ख़राब हो रहा है, मिसकैरेज हो रहा है या डेथ हो रही है बच्चे की, तब डॉक्टर ये ट्रीटमेंट, ये टेस्ट करेंगे। जेनेटिक प्रॉब्लम इसमें नहीं आती है, जनरली नहीं सुना गया है कि APLA सिंड्रोम जो है वो फैमिली में रन कर रहा है। वेरी रेयरली हो सकता है कोई फैमिली में रन करता हो, बट ऐसा सुनने में नहीं आया कि ये जेनेटिक प्रॉब्लम है कि मदर को था तो बेटी को भी हो गया, ठीक है। तीसरी चीज़, इसमें प्रिकॉशंस क्या रखने हैं? प्रिकॉशंस कुछ खास नहीं है, दवाइयाँ टाइम पे लेनी है, स्पेशली अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो टाइम पे इंजेक्शंस लेने हैं। अभी हम आएंगे ट्रीटमेंट पार्ट पे। और दूसरी चीज़, अगर आप फ्लाई कर रहे हैं यानी कि आप एरोप्लेन पे जा रहे हैं, तो क्योंकि आपकी बॉडी में टेंडेंसी ज़्यादा है क्लॉट बनाने की, वैसे भी प्रेगनेंसी में लॉन्ग फ्लाइट्स मना करते हैं। अगर आप जा भी रहे हैं तो आप क्लियर फ्लूइड्स यानी कि खूब पानी पिएं, जूसेस पीते रहें, चाय कॉफ़ी अवॉइड करें और थोड़ा बहुत पैरों की एक्सरसाइज करते रहें, उंगलियां हिलाते रहें, जिससे आपके क्लॉटिंग ना हो, स्पेशली अगर आपको ये सिंड्रोम है। और मेडिसिन जरूर ले लें। ओके, अब आते हैं ट्रीटमेंट पार्ट पे। ट्रीटमेंट पार्ट इसका दो ही है, एस्पिरिन टैबलेट और इनॉक्सापैरिन इंजेक्शन। इनॉक्सापैरिन इंजेक्शन अगर आपकी डायग्नोसिस बन चुकी है कि आप APLA पॉजिटिव हैं तो आपको डे वन, जिस दिन आप डॉक्टर के पास जाएंगे, जैसे ही आप कंसीव करेंगे तब से लेकर 36 वीक्स तक ये इंजेक्शन डेली दिया जाएगा। थोड़ा महंगा ट्रीटमेंट रहता है बट ये ज़रूरी है क्योंकि इसके बाद और कोई ट्रीटमेंट नहीं है। अगर इसको लगाने के बाद भी बच्चा नहीं बचता है तो फिर डॉक्टर के पास कोई ऑप्शन नहीं रहता है, ठीक है। और दूसरी चीज़ है टैबलेट एस्पिरिन, जो कि पचहत्तर एम जी की डेली आपको लेनी है। इससे आपका ब्लड थिन रहेगा, ब्लड फ्लो अच्छा रहेगा, प्लासेंटा के थ्रू, आंवल के थ्रू बच्चे को ब्लड मिलता रहेगा और बच्चे में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगा। दोस्तों, इससे ज़्यादा I don't think आपको APLA के बारे में जानने की ज़रूरत है। अगर आपको कोई और क्वेश्चन पूछना है तो I am you can always ask the question in the inbox. मैं एवरी थर्ड फोर्थ डे या वीक में एक बार लाइव जाती हूँ, तो I try to answer most of the questions. और I don't think इससे ज़्यादा कोई भी इन्फॉर्मेशन ऐसी है जो मुझे आपसे शेयर करनी जरूरी। Okay guys, so see you soon. बहुत जल्दी नया वीडियो लेकर मैं हाजिर होंगी। Thank you very much for the response that you given to the channel. Thank you, bye bye, take care.